हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको realme UI 3.0 के ऑफिशियल launch date के बारे में बताऊंगा और साथ ही इसमें क्या-क्या new features देखने को मिलेंगे सभी कुछ बताने वाला हूं। दोस्तों पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। अब यहाँ पर realme UI 3.0 and ColorOS 12 जो है ऑफिशियली चाइना में रोल आउट होना चालू हो गया है और उसी के साथ काफ़ी सारे new features देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर 4 एक्स्ट्रा new features देखने को मिलता है और यहाँ पर जो भी फीचर्स मैं आपको बताऊंगा वो Realme GT series में और Oppo के Find X series में देखने को मिल गया है चाइना के अंदर। तो यहाँ पर सबसे पहले फीचर्स की बात करें तो वो आपको मिलता है वॉलपेपर के सेक्शन में। अभी पर्सनलाइजेशन के अंदर वॉलपेपर के सेक्शन में देखेंगे तो कुछ इस टाइप से वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहां पर आपको स्टेटिक और लाइव वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों realme UI 3.0 ColorOS 12 के अपडेट के बाद यहां पर आपको थर्ड न्यू ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि है OS wallpaper. यहाँ पर जो OS wallpaper का जो सेक्शन है कुछ इस टाइप से देखने को मिलते हैं, जहाँ पर काफी सारे ऑफिशियल न्यू वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस टाइप से ColorOS 12 realme UI 3.0 में OS wallpaper देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर्स की तो वो आपको मिलता है नोटिफिकेशन पैनल में। अभी आपको realme UI 2.0 ColorOS 11 में कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिल जाता है, लेकिन जब realme UI 3.0 ColorOS 12 का अपडेट देखने को मिलेगा तो उसमें कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिल जाता है। अगर यहाँ पर आप पर्सनलाइजेशन सेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पर आपको notification panel and status bar का न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको दो टाइप्स के नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिल जाएगा, न्यू एंड ओल्ड वाला, जहां से आप सेलेक्ट कर सकते हैं आप अपने यूजेस के अनुसार से। तो कुछ इस टाइप से ऑफिशियली नोटिफिकेशन पैनल और स्टेटस बार देखने को मिल जाएगा realme UI 3.0 and ColorOS 12 में। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर्स की तो वो आपको मिलता है गेस्चर्स के सेक्शन में। यहाँ पर अभी देखेंगे तो realme UI 2.0 में कुछ इस टाइप से गेस्चर्स देखने को मिल जाता है, जहाँ पर अभी आपको एज लाइटिंग का सपोर्ट नहीं देखने को मिलता है गेस्चर्स के अंदर। लेकिन दोस्तों realme UI 3.0 ColorOS 12 के अपडेट के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप से गेस्चर्स का सेक्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी स्मूथ रहेगा और उसी के साथ आपको गेस्चर्स में ही एज लाइटिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस टाइप से ऑफिशियली गेस्चर सेक्शन देखने को मिलेंगे realme UI 3.0 and ColorOS 12 में।
इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर्स की, तो वो आपको मिलता है सेटिंग्स के अंदर बैटरी के सेक्शन में। अभी आपको कुछ इस टाइप से बैटरी सेक्शन देखने को मिल जाता है, जहां पर ना ही कोई न्यू फीचर्स देखने को मिलता है और ना ही ग्राफ का सपोर्ट देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर realme UI 3.0 में आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेंगे और साथ ही यहाँ पर नीचे की साइड में ग्राफ का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस टाइप से officially Realme UI 3.0 and ColorOS 12 में बैटरी के सेक्शन देखने को मिलता है। तो ये तो हुई दोस्तों Realme UI 3.0 and ColorOS 12 के ऑफिशियल फीचर्स के बारे में। और बात करें realme ui 3.0 के launch date के बारे में, तो यहाँ पर Realme ग्लोबल ने ट्वीट करके बता दिया है कि realme ui 3.0 13 अक्टूबर को ग्लोबली लॉन्च होने वाला है। और साथ ही यहाँ पर Realme के सीईओ माधव सेठ जी ने और Realme इंडिया वालों ने भी यहाँ पर ट्वीट किया है, लेकिन यहाँ पर जो कंफर्म डेट है वो नहीं बताया है। मे भी हो सकता है 13 अक्टूबर को हमें इंडिया में भी देखने को मिल जाए। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।